बैंक, सोना चांदी, पैसा की चोरियों के बारे में आज तक आपने तो सुनाई होगा लेकिन हम आज आपको बताएंगे दुनिया के दो ऐसी चोरियों के बारे में जिसे देखकर आप बस यही बोलोगे नम्मर वन इस्टोलन बूल सीमन यानि की सांड का वीर्य 2016 में कैलोफोर्निया में एक बड़ी और अजीब चोरी हुई जिसका किसाय द्यापंदाजा लगा पाओगी की ऐसी भी चोरी हो सकती है जो की वो चोरी हुई थी सांड के वीर्य की जिसकी कीमत 30-35 लाक रुपए हुआ करती थी चोरों ने 3500 यूनिट बुल का स्पर्म चुरा लिया था इस वीर्य की मदद से 1000 से भी ज़्यादा गायों को प्रेगनेंट किया जा सकता था पसू किसान एंथिनी रेस ने महिनों की मेहनत से इतने सारे वीर्य को इकठा किया था जिसे चोरों ने एक रात में ही चुरा लिया सायद उन चोरों को पता भी नहीं रहा होगा कि उन चोरों ने अखिर चुराया क्या है इस सीमन को माइनस 300 डिग्री हारन हाइट तापमान में लिक्विट नाइट रोजन में रखा जाना चाहिए वरना इसका जनेटिक लोड खराब जाएगा लोग कभी कभी फिल्मों में या असल जिन्दगी में किसी घर के अंदर बड़ी चोरी की मकसद से खुशते हैं मगर उनके हाथ में क्या आता है सिर्फ घंटा कुछ ऐसा ही हुआ था इस चोर के साथ भी 2017 में अमेरिका के डे मॉन सायर में एक ट्रक ड्राइबर ने रिपोर्ट लिखाया था कि उसके ट्रक में अजीब चोरी हुई है कोई चोर ट्रक चुराने के लिए ट्रक के अंदर घुश गया लेकिन ट्रक चुराने का कोई जुगारी नहीं कर पया इसलिए उसने ट्रक में पड़े कुछ प्लास्टिक बैक्स को ही शुरा लिया जिसमें की कुत्ते की मल यानी विष्ठा थी जिसकी कीमत मतर एक डॉलर थी वह चोर इस मल का क्या करेगा नहीं पता मगर वह जब इस वैक को खोला होगा तब उसको दर्थ तो बहुत हुआ होगा समझ रहो समझ रहो और गाइस आपको इन दोनों चोरियों में से कौन सी चोरी सबसे मज़दार लगी आप नीशे कॉमेंट में बताओ और ऐसे ही खतरनाक चोरियों के बारे में जानने के लिए लेफ्ट या राइट वाली वीडियो पे किलिक करो और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ भी सेयर करें ताकि उनको भी पता चल सके कि दुनिया में कैसी कैसी चोरिया होती रहती है